पिछले पाँच साल में सिजेरियन डिलीवरी के केस काफी हद तक कम हो चुके हैं। अब जिले में सिजेरियन डिलीवरी के मामले लगातार साल दर साल कम होते जा रहे हैं। स्वास्थ्य सुविधाओं और हेल्थ के क्षेत्र में खान पान का ध्यान देने वाली गर्भवती महिलाओं की अब नॉर्मल डिलीवरी के केस बढ़ रहे हैं।
पिछले पाँच साल की तुलना में nagpur जिले में सिजेरियन डिलीवरी के केस काफी हद तक कम हो गए हैं। अब जिले में सिजेरियन डिलीवरी के मामले लगातार साल दर साल कम होते जा रहे हैं। स्वास्थ्य सुविधाओं और हेल्थ के क्षेत्र में खान पान का ध्यान देने वाली गर्भवती महिलाओं की अब नॉर्मल डिलीवरी के केस बढ़ रहे हैं। हेल्थ सर्वे रिपोर्ट की बात करें तो वर्ष 2015-16 में जहां उनचालीस दशमलव तीन प्रतिशत गर्भवती महिलाओं ने सिजेरियन डिलीवरी ऑपरेशन से और और साठ दशमलव तिहत्तर प्रतिशत महिलाओं ने नॉर्मल डिलीवरी से बच्चे को जन्म दिया। वहीं वर्ष 2019 से 20 में सिजेरियन डिलीवरी में पाँच दशमलव छह प्रतिशत की कमी आई है। नई रिपोर्ट के अनुसार nagpur जिले में तैंतीस दशमलव सात प्रतिशत महिलाओं की सिजेरियन डिलीवरी हुई है। बाकी छियासठ दशमलव तीन प्रतिशत महिलाओं ने नॉर्मल डिलीवरी से स्वस्थ बच्चों को जन्म दिया है। महिलाओं के स्वास्थ्य के लिए ये राहत की बात है। यह भारत सरकार के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के लिए महाराष्ट्र में 19 जून 2019 से 30 दिसंबर 2019 तक Indian Institute of Health Management Research और टीआरआईओ डेवलपमेंट सपोर्ट ने सर्वे में पाया है। वहीं गर्भवती महिलाओं की corona काल में होने वाली लगभग 80 प्रतिशत डिलीवरी नॉर्मल हुई है। एक समय था जब प्राइवेट अस्पतालों में सिजेरियन डिलीवरी के लिए फोर्स किया जाता था, लेकिन corona संक्रमण के इस दौर में डॉक्टरों ने ऑपरेशन के बजाय नॉर्मल डिलीवरी पर ही फोकस किया। कई अस्पतालों में तो बिल बढ़ाने के लिए सिजेरियन डिलीवरी कराने का दबाव डाला जाता था, लेकिन corona के दौर में अधिकतर नॉर्मल डिलीवरी हो रही है। BCN NEWS के लिए संजय मीरे की रिपोर्ट।